तुम लोगों को पता है कि मैंने ब्रॉल स्टार के ये टोकन खरीदे है तुम लोगों को पता है बबल कुवास गेम में कितने बोनिस होते हैं अरे ये क्या ये तो बहुत गलत हुआ अरे वा मामा क्या बात है ये कमाल है ये मैं साइन इन हो गई ये क्या शो क्यों नहीं हो रहे ब्रॉल स्टार ओ ये शिर्जा क्या करता है वा ये तो कमाल हो गया बड़ा मज़ा आया शिर्जा तुमने मेरे फून में ये नई गेम क्यों की है अरे मामा मैं गेम केल रहा हूँ देखिए मुझे कितने ज्यादा टोकन मिले है जल्दी बताओ मुझे आपको पता है कि मैं इस गेम में कितना आगे तक चला गया हूँ ब्रॉल स्टार में तुमें कितनी बार कहा है मेरा फून ना पकड़ा करो अगल पकड़ते हो तो ये गेम क्यों इंस्टाल करते हो अब मैं इसका क्या करूँगी बताओ मुझे और इस गेम पे पैसे खल्चते रहते हो ये बात ठीक नहीं है मामा अब मैं क्या करूँ मुझे शौक ही इतना है इस गेम को खेल लेका और अच्छे अच्छी चीज़ें जो है वो टोकनों से ही मिलती है हाँ चलो मल जी है शिर्जा तुम इदल मैठे हो मुझे एक बात ज्यार आई क्या मुकाबला ये देखो मैं तुम्हें एक चैलिंज देती हूँ बबल क्वास ठीक है मैं कोई नहीं भागता यहां से मुझे तो ये अच्छी लगती है तुम्हें पता ये गेम बहुत अच्छी है बबल क्वास बहुत अजीब गेम है मैं तुम्हें बताती हूँ वो गेम खेला करो ये वाले गेम को छोड़ दो ये बहुत मज़ेकी है तुम्हें जो मैंने गेम बताई है वो वाले गेम खेला करो बाकी गेम्ज में बहुत अजीब पलेज होते हैं चलो मैं तुम्हें खुद खिलाऊंगी ओके? वा ये तो ठीक है मज़ा आएगा इस मुकाबले का मामा मैं खेलूँगा ये मुकाबला मैं पीछे नहीं अटूँगा तुम्हें अच्छी लगेगी शिज़ा चलो इसी बहाने वो ये गेम खेलना छोड़ देगा देखना मामा मैं आप से सबसे बड़ा वाला प्राइज जीतूँगा चलो मैं जाती हूँ अब तुम दुबारा वो गेम मत खेलना यहाँ पर मुझे अपना इमेल लगाना होगा दोस्तों यहाँ पर इमेल लगाएंगे तो आपकी सारी इमेल आएगी दोस्तों बस अब आप देखते जाएए कि मैं यह मुकाबला कैसे जीतता हूँ देखते हैं मैं कौन सी गेम खेलता हूँ यह वैसे गेमें तो मेरे सामने से गुजरी हैं और मैं इनका माहिर हूँ यह देखिये ज़रा मुझे 10 कोईन भी मिल गए हैं इसका मतलब है कि यह बोनस है मेरे लिए और यह गेम खेल सकता हूँ अरे क्या यह वार्निंग किस चीज की दे रहा है क्या मतलब है इसका अरे नहीं यह भी सिलेक्ट नहीं हो रहा मुझसे मैं यह सिलेक्ट नहीं कर सकता और नहीं हासिल कर सकता मुझे लगता है कि मुझे यह टोकन खरीदने होंगे और फिर इनको परचेज करना होगा दोस्तों क्या कहते हो आप लोग मैं वैसे थोड़ा ठक गया हूँ मैं वैसे अब क्या करूँ मुझे लगता है कि मुझे टोकन खरीदने होंगे अगर हाँ मुझे टोकन खरीदने पड़े तो मैं खरीद सकता हूँ पॉलीना क्या तुम मेरे साथ ये गेम खेलना चाहोगी हाँ मैं खेलना चाहूँगी लेकिन कैसे खेलते हैं तुम मेरी बेहन हो ये लो मेरा फून रख लो खेरो जरा मैं तुम्हें बताता हूँ के बबलकॉस कैसे खेलनी है ये देखो यहां से प्लेयर चूज़ करते हैं और फिर चूज़ करके यहां से गेम स्टार्ट करनी होती है इस बटन को दबा कर और अगर ना हो तो फिर मुझे बता देना तुम मैं कर दूँगा तुम्हें स्टार्ट ये गेम तुम खेल के देखना बहुत मज़े की है ये गेम अरे हाँ मैं जरूर खेलूंगी दिखाए मैंने तुम्हें कहा ना अगर कोई चीज समझ नहीं आएगी तो मुझसे पूछ लेना अब देखेगे जरा मैंने इसे आदर डाल देनी है इस गेम की अब देखते हैं कि मामा कैसे नहीं देती अब मुझे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है सब कुछ अपने आप होगा देखते जाएए ओ मैं अब तक क्या करूँगा ओ मैं कितना बोर हो रहा हूँ अरे वाँ मेरा प्लेयर दिखे कितना जीत रहा है क्या मतलब है दिखाओ जरा मुझे अरे ये इसका प्लेयर नहीं है ये क्या ये तो बोनस मिला है ये तुम्हें कैसे मिला बहुत अच्छा गिला है तुमने मैंने कुछ नहीं किया मुझे नहीं पता ये कैसे मिला है अगर आप ना टेंगे तो मैं नहीं केलती अहाँ मुझे पता था ये ही जवाब देगी अब मेरे पास कोई और हल नहीं बचा अब मैं क्या करूँगा दोस्तों आप लोग बताइए कि मैं अब आगे क्या करूँगा मुझे कैसे मिलेगा फोन मुझे तो वैसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा लेकिन मेरे पास एक आइडिया है मैं कुछ कर सकता हूँ ये क्या ये तो डाउनलोडी नहीं हो रहा मैं क्या करूँगा मामा का फोन है ये पासवेट भी मांगेगा मुझसे डाउनलोड करने के लिए तो फिर मैं क्या करूँगा मतलब कि मैं ये गेम नहीं केल सकूँगा नहीं ऐसा नहीं हो सकता मुझे दोस्तों बताइए कि मैं क्या करो इदर जाओ या इदर जाओ समझ नहीं आ रही मैं मामा को कैसे मनाओ इस फोन मैं मामा को कैसे मनाओ कि वो मुझे फोन दे दे गेम केलने के लिए मेरे पास एक आइडिया आया हाँ मैं जाता हूँ और जाकर इसका नया हल ढून कर लेकर आता हूँ फिर मुझे ये क्यलने देंगी सुनो पॉलीना, क्या तुम कभी भी मामा का फून पकड़ सकती हो जब चाहो? क्या मतलब है? क्या करना है आपने? कुछ नहीं, मैं वैसे ही पूछ रहा हूँ तुम से तुम चुप करके मामा का फून ला सकती हो? हाँ, सोच सकती हूँ, लेकिन मुझे, इसमें कोई शक तो नहीं कैम ला सकती हूँ, लेकिन मुझे क्या मिलेगा? तुमें क्या मिलना है? मैं तुम्हें ये लॉलिपाप्स दूँगा हाँ, ये अच्छी बात है, इदर लाओ चलो अब मुझे बता भी दो के तुम मेरा काम कर दोगी न हाँ कुशिश करूँगी के मामा सोएंगी तो फिर ओहो यह क्या हो गया यह वाली गेम तो मैंने कभी नहीं खेली बच्पन में खेली थी अब इस तरह की गेमे मुझे बिलकुल अच्छी नहीं लगती दोस्तो देखिये इस तरह की गेमे कोई बच्चा खेलता है क्या लेकिन मुझे तब तक खेल नहीं होगी लेकिन दोस्तो यकीन मानिये मेरा बिलकुल भी दिल नहीं कर रहा ये गेम खेलने को यह फिर ब्रॉल स्टार खील रहा है अहाँ यह तो पॉलीना खेल रही हैं ओ दोस्तो देखिये मेरा काम बन गया मामा को लगता है कि पॉलीना खेल रही thereby आपको नजर दो आ रहा है मामा मुझे नहीं बता मैंने नहीं खेली नहीं कुछ नहीं ये शिर्जा क्यूं नहीं खेल दो हा अरे वा पॉलीना तुमने तो कमाल कर दिया ये खेल के शिर्जा तुम्हें पता है मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आई हूँ तो क्या हुआ मामा मैंने सोचा मैं तुम्हें गेम खेलते रहने देना चाहती हूँ मैं ऐसे ही रोकती रहती हूँ क्या वागई आप सच कह रही है ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आई हूँ वाँ मामा क्या सच मैं ये लो ये कार्ड रखो तुम अरे वा मामा आपने तो कमाल कर दिया दोस्तो मेरे पास काड आ गया मैं टोकन खरीद सकता हूँ इससे वा मैं अपने पसंद की चीज़े खरीदूंगा दोस्तो मुझे बताओ के मैं कौन सी चीज खरीदू और कौन सी चीज सिलेक्ट करो मुझे समझ नहीं आ रही मैं कोई अच्छी चीज लेना चाहता हूँ जो काम भी आए दोस्तो आप भी खरीद सकते हैं ये देखिए ओ क्या मेरी मामा ने मुझे ये काड दे दिया चीजे खरीदने के लिए उनके पैसे जाया तो नहीं है हाँ मामा को थैंक यू कहता हूँ सुनो पुलीना तुम्हे पता है कि मुझे मामा ने काड दे दिया चीजे खरीदने के लिए अरे वाँ मजाए खाब तुम्हे मेब्या गेम खिलाओंगा दोस्तो अब हम दोनों जाएंगे और अपनी मामा को जाकर धन्यवाद कहेंगे क्यूंके उन्होंने हमें काड दिया हाँ बिल्कुल तब तक आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा हम फिर मिलते हैं